हेलो दोस्तो आप इन्हें वीडियों मेर देखेंगे और खुछ समझ जाएंगे कि इन्डियन काईगरीन क्यों कहते हैं जी हाँ ये पुरा इंडियन काईगरीन है इनने काईगरीन जैसा पुरा लुक कर रखा है और छोटी सी उम्र में इनने बहुती बड़ा नाम कमाया है आ और यह एक बहुती अच्छे सीलेबिल्टी है और बहुती अच्छे इंसान है और इनके बहुती फॉलोवर्स हैं इंस्टाग्राम पर और यूट्यूब पर आप इन्हें सर्च करकर भी देख सकते हैं इंडियन काईगरीन के नाम से इन्हें जाने जाते हैं अब आप देख प्रतिबा में में और यह आई वीप प्रो है और आईए हम इनके बारे में आपको बताते है और मैंने सीनियर वोमन बॉड़ी विल्डिंग में गोल दिया है और स्पेशली थांक्स टू प्रेंचन डिंगरा सर चेतन पठारे सर हीड़न नाम और आई डीटीफ टीम मेंबर्स क्योंकि उन्होंने ही हमको उन्होंने ही हमको यह मंच इतना बड़ा मच दिया कि हम मैं अपने आपको यहां पर साबित करें क्योंकि यह पुरुष पुरुषों का केल है लेकिन उन्होंने हमको मौका दिया और सबसे ज्यादा स्पेशली थांक्स मेरे हस्बेंड का मेरे उत्राखंड की जनरल सेक्रेटरी मिस्रमोकेश पाल का स्पेशली थांक्स थांक्यू तो मेरे हस्बेंड का तो सेचली जले हर जब एक मेरे गुरु ने मुझे बोला कि तुम्मारी शाइद एज हो गई है और तुम तुम नहीं कर पाऊगी तम मेरे हस्बेंड ने का मैं तुमारे सथ में दिरूगा और मैं तुम को इन प्ली तक पर बच पाँ तो स्पीशली थ तो इसके बाद आपका नेक्स टार्गेट मेरा इशिया और वर्ड और मैं सर डेडिकेटेड हूं आई बीवी एफ के लिए था बहुत बड़ा थे क्यों मैं डेडिकेटेड हूं और उसी की मैफ लिए मेरा इंस्ट्रागाउंट भी आई प्रतीबा भी शेल है वाफ सो आपको नेक्स्ट जो आपका टार्गेट है एशिया चैंपिन सीप एंड वाल चैंपिन सीप सोदू है ये अरवाजच खान है और आप सभी इनहें जानते होंगे आईए इनके बारे में हमें आपको बताते हैं हेलो दोस्तो ये अरवाजच खान है और यह ठी टाइम मिस्टर इंड झाल झाल